महाराष्ट्र के एक छोटे से कस्बे में रहने वाला विनायक अपनी माँ और बहन के साथ रहता था। उसके पिता नहीं थे। यह परिवार बेहद गरीब था। विनायक को जहां भी और जो भी काम मिलता वह कर लेता। आज उनके घर में बहुत उदासी छाई हुई थी। विनायक की माँ कमला कहती है,
अरे विनायक, गणपति की पूजा आने वाली है, पर बेटी रीना बहुत बीमार है। भगवान जाने क्या होगा उसका। घर में तो कुछ नहीं है, अब हम क्या करें, क्या खाएं? डॉक्टर ने इतनी तो महंगी दवा लिखी है, आज उसकी दवा भी लानी है।
सब ठीक हो जाएगा माँ, मेरे गणपति सब ठीक कर देंगे। तुम देखना माँ, हर साल की तरह मैं और रीना एक साथ पूजा करेंगे। हाँ, गणपति देवा उसको ठीक कर देंगे।
अरे भगवान करे तुम्हारी बात सच्ची हो जाए। तुम तो गणपति देवा के पक्के भक्त हो। जाओ पूजा का सामान और खाने पीने का सामान लेकर आओ, फिर हमें रीना को लेकर अस्पताल भी तो जाना है। डॉक्टर ने कई जांचें लिखी है ना। अरे हाँ, याद करके मेडिकल स्टोर से दवा भी ले आना, नहीं तो फिर दूसरों की बेगार करते रह जाओ। हाँ।
विनायक स्वभाव से बेहद भोला भाला था, इसलिए उसे लोग उल्लू बनाकर अपना काम निकाल लेते थे। आज भी विनायक अपने काम से ही जा रहा था कि उसका चालाक और धूर्त पड़ोसी मंगल आ गया। विनायक को बाजार जाते देखकर वह खुश हो गया और बोला,
अरे विनायक भैया, अरे बाजार की तरफ जा रहे हो ना, मेरी सब्जी भी लेते आना। अभी खुले रुपए हैं नहीं, बाद में पैसे दे दूंगा।
मैं तो काम करने जा रहा था, लेकिन कोई बात नहीं भैया, तुम्हारा काम पहले कर दूंगा। बस सब्जी क्या क्या लानी है उसकी पर्ची और थैला दे दो।
ठीक है, अभी लाता हूँ।
मंगल ने उसे सब्जी लाने का थैला और सब्जी की लिस्ट वाली पर्ची दे दी और मुस्कुराता हुआ चला गया कि अपना काम विनायक पर थोप दिया। विनायक बाजार पहुंचा तो उसने पहले मंगल की सारी सब्जी खरीदी।
सारा सामान तो हो गया, बस अब मेडिकल स्टोर से दवा ले लूं। बाद में देखता हूं कि कितने पैसे बचते हैं।
तभी उसने देखा कि एक बहुत बूढ़ा और कमजोर आदमी सड़क पार कर रहा था। उसे दिखाई ही नहीं दे रहा था कि सड़क पर बस आ रही है। विनायक चिल्लाते हुए बोला,
बाबा बचो, नहीं तो कुचल जाओगे।
मगर उसने सुना ही नहीं। विनायक ने हाथ में पकड़ा हुआ सब्जी का थैला फेंका और भागा बूढ़े आदमी की तरफ। उसने बूढ़े को अपनी तरफ खींच लिया। बस निकल गई, मगर बूढ़ा आदमी बेहोश हो गया। विनायक ने पानी लाकर उसके चेहरे पर छिड़का तो उसे होश आया। विनायक ने पूछा,
बाबा आप ठीक हो? अरे आपको तो बहुत जोर का बुखार है।
बेटा, मैं बहुत भूखा हूँ, दो दिन से खाने को नहीं मिला। मुझे कुछ खाने के लिए ला दो तो मेरी जान बच जाए, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। भूख के मारे मेरी जान निकली जा रही है। हाँ।
अब विनायक का चेहरा फीका पड़ गया। उसने अपनी जेब से रुपए निकाल कर देखे। उसके पास सिर्फ दवा, पूजा के सामान और मूर्ति के लिए ही रुपए थे।
हे भगवान, अब मैं क्या करूं? मैं अपने गणपति देव की अच्छी सी मूर्ति लेने के लिए कितने दिन से सोच रहा हूं। मां से छिपाकर थोड़े थोड़े करके रुपए जोड़े हैं। कुछ भी हो, लेकिन मैं इस बार इसमें से कटौती नहीं करूंगा। रीना की दवा के पैसे हैं, लेकिन उसकी दवा भी जरूरी है। पर अगर इनको खाना नहीं दिया तो ये मर जाएंगे। देवा, देवा, आप ही कोई रास्ता दिखाओ।
विनायक बुजुर्ग बाबा के लिए खाना ले आया। बुजुर्ग खाने पर जुट पड़े, लेकिन अभी भी उनका पेट नहीं भरा था। उन्होंने कहा,
बेटा, मुझे अभी भी भूख लगी है।
अब तो विनायक और भी चिंता में आ गया, लेकिन वह फिर से खाना ले आया। बूढ़े ने वह भी खा लिया। अब वह संतुष्ट नजर आ रहे थे। वह जैसे ही खड़े हुए कि लड़खड़ाने लगे।
अरे बाबा, आपको तो तेज बुखार है, चलो पहले डॉक्टर के पास चलो।
अब विनायक ने मन ही मन में कुछ फैसला कर लिया था। वह बुजुर्ग को डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने उसको दवाइयां दी। अब बुजुर्ग को आराम मिल गया था।
बाबा, अब आप जा सकते हो। आप जहां बताएं वहां मैं आपको छोड़ दूंगा।
बेटा, मैं अब ठीक हूँ। अब मैं अपने आप चला जाऊंगा। तुमने मेरे ऊपर जो उपकार किया है वो मुझे याद रहेगा। तुम बहुत अच्छे हो। मैं भी तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ। और तो मेरे पास कुछ नहीं, पर मेरे पास एक सिद्ध अंगूठी है। इसे पहनकर तुम अपने मन में जिस कष्ट और दुख से मुक्ति मांगोगे वो कष्ट दूर हो जाएगा।
विनायक को अंगूठी देकर बूढ़े बाबा चले। अब विनायक को बहुत देर हो चुकी थी। शाम होने को आई थी। विनायक को अपने घर की याद आई। वह घबरा गया। उसने जल्दी जल्दी से जाकर पूजा का सामान खरीदा, लेकिन अब उसके पास पैसे खत्म हो चुके थे। उसने गणेश जी की छोटी सी मूर्ति खरीदी। रीना की दवा के लिए तो पैसे ही नहीं बचे थे। विनायक मन ही मन में बोला,
आज माँ मुझको बहुत मारेगी, शायद घर से भी निकाल दे। बहन रीना, मुझे माफ कर देना, आज भी तुम बिना दवा के रहोगी। तुम्हें अपने इस नालायक भाई की वजह से तकलीफ उठानी होगी।
विनायक डरते डरते घर पहुंचा। रास्ते में उसको मंगल मिला। उसने पूछा।
हाँ भैया विनायक, लाओ मेरी सब्जी, कहाँ है?
अरे भाड़ में जाए तुम्हारी सब्जी, तुम्हें अपनी सब्जी की पड़ी है। यहाँ अपनी जान बचानी मुश्किल है। और पैसे दिए थे क्या तुमने?
मंगल चुपचाप वहां से खिसक लिया। वह जानता था कि सीधे साधे लोग गुस्से में खतरनाक हो जाते हैं। विनायक जब घर पहुंचा तो रीना की तबीयत बहुत खराब थी। कमला बहुत घबराई हुई थी। वह रीना के हाथ पैर सहला रही थी। उसने पूछा।
अरे बहुत देर में आए तुम, इतनी देर तक क्या करते रहे? लाओ जल्दी से दवा दो, रीना को अभी खिला दूं।
विनायक ने कोई जवाब नहीं दिया। उसने चुपचाप पूजा का सामान और गणेश जी की मूर्ति को कमरे में ले जाकर रख दिया। वह रीना की हालत को देखकर बहुत शर्मिंदा था। तभी उसे बाबा की अंगूठी की याद आ गई। उसने वह अंगूठी पहन ली और आंखें बंद करके मन ही मन में प्रार्थना करने लगा।
हे गणपति देवा, मेरी बहन को ठीक कर दो, मेरी बहन को ठीक कर दो।
कमला ने आश्चर्य से देखा कि रीना को एकदम आराम मिल गया और वह उठकर बैठ गई। रीना आश्चर्य और खुशी से बोली,
माँ, माँ, चमत्कार हो गया। मेरी सारी तकलीफ दूर हो गई है माँ। देखो, देखो अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ये कैसे हुआ माँ? देखो मैं तो खड़ी भी हो सकती हूँ माँ। <laughs>
कमला ने खुशी से रीना को गले से लगा लिया। दोनों बहुत ज्यादा खुश थीं। विनायक भी आकर खड़ा हो गया था। अपनी बहन को ठीक होते देखकर वह भी बहुत खुश था। अब उसने सारी बात अपनी माँ को बताई।
बेटा तुम बहुत भोले हो ना, तुम्हारा सब गलत फायदा उठाते हैं, पर तुम्हारा मन तो गंगा की तरह साफ है। आज तुम्हारी परीक्षा खुद गणपति बप्पा ने ली है। तुम उनकी परीक्षा में पास हुए बेटा, तुम्हारी भक्ति जीत गई। गणेश भगवान स्वयं तुम्हारे पास आ गए।
दूसरे दिन और ज्यादा चमत्कार हुए। अंगूठी को पहनकर विनायक ने प्रार्थना की तो उसकी वर्षों की मनोकामना पूरी हुई। उसने झोपड़ी की जगह सुंदर सा मकान मांगा और साथ ही साथ रुपए भी मांगे। विनायक बोला।
भगवान जी, आप तो जानते ही हैं कि बिना रुपयों के कुछ भी काम नहीं चलता। अच्छा सा मकान, ढेर सारे रुपए दे दीजिए ताकि मेरी माँ और बहन खुश रहें।
पड़ोसियों ने विनायक के आलीशान घर को देखा तो दंग रह गए। वे सब इस चमत्कार को देखने उसके घर आए, पर विनायक ने अपने लिए अभी भी कुछ नहीं मांगा था। उसकी इच्छा तो भव्य रूप से गणेश उत्सव मनाने की थी। विनायक के यहाँ अब गणेश जी की छोटी मूर्ति ने अपना आकार विशाल करके भव्य रूप ले लिया था। विनायक ने अपनी माँ कमला और बहन रीना के साथ गणेश जी की पूजा की।
भक्ति की इस शक्ति को देखकर सब लोग श्रद्धा से नतमस्तक हो गए। उन्हें एहसास हो गया था कि जिस विनायक को वो बेवकूफ समझते थे वही सबसे अच्छा था। सब लोगों ने खुशी और श्रद्धा से जयकारा लगाया।
गणपति बप्पा मोरिया, गणपति बप्पा मोरिया, जय हो गणपति देव की, जय हो गणपति देव की।
राधे श्याम शहर का जाना माना रईस था। एक बेटा और एक बेटी के साथ उनका परिवार बहुत सुखी था, मगर उसकी पत्नी सुनैना बहुत ही कंजूस और लालची थी। फिर भी गणेश जी की इन पर विशेष कृपा बनी हुई थी। उनके यहाँ धन धान्य के भंडार थे। एक दिन राधेश्याम सुनैना से बोला,
सुनो, मैं जरा गोदाम तक जाता हूँ, तब तक तुम पूजा की तैयारी कर लो, दो तो बज ही जाएंगे। और सुनो, मोदक शुद्ध देशी घी में ही बनाना।
आप जाइए, मैं सारी तैयारी करके रखूंगी।
राधेश्याम के जाते ही वह बोली,
अच्छा हुआ चले गए, इनको तो कुछ दिखाई नहीं देता। इनका बस चले तो पैसे को पानी की तरह बहा दें। देसी घी के मोदक, गणेश जी कौन से देखने आ रहे हैं कि मैं देसी घी में मोदक बना रही हूँ या किसी और के। ऐसा करती हूँ, मोदक की सामग्री में पानी मिलाकर मोदक बना देती हूँ, ऊपर से शुद्ध घी का हाथ लगा दूंगी। गणेश जी भी खुश और पति देव जी भी खुश।
माता पार्वती बोली,
हे पुत्र, तुमने स्त्री की सारी इच्छाएं पूर्ण की है, लेकिन देखो ये कितनी चतुराई से तुम्हारे प्रसाद के लिए पानी के मोदक बना रही है।
हे माता, ये सब इसके पति की आस्था से मैंने इसको दिया है। वो मेरा परम भक्त है, इसलिए मैं उसकी सारी इच्छाएं पूर्ण करता हूँ। माता, वो समय भी आएगा जब ये स्त्री शुद्ध देशी घी के मोदक बनाकर मुझे खुद अपने हाथों से खिलाएगी।
गणेश जी एक साधु का वेश बदलकर सुनैना के दरवाजे पर पहुंचे और बोले,
भिक्षा दे बेटी।
जाओ बाबा, कहीं और से लो।
बेटी, दान करने से ज्ञान और धन हमेशा बढ़ते हैं।
दान करूं? मेरे यहाँ कोई सरकारी खजाना नहीं खुला है, जाओ यहाँ से।
गणेश जी उसकी कंजूसी देखकर नाराज होकर चले गए। पूजा शुरू हो चुकी थी। राधे श्याम ने कहा,
मोदक कहाँ है सुनैना? जरा मोदक ले आओ, गणेश जी को भोग लगाना है।
अभी लाती हूँ, देखो मैंने आधा कनस्तर देसी घी डाला है इनमें।
पूजा अभी खत्म भी नहीं हुई थी कि राधे श्याम बेहोश होकर गिर पड़ा। सुनैना घबरा कर बोली,
अरे ये क्या हो गया इन्हें? गणेश जी, इनकी रक्षा करना। विजय बेटा, जल्दी इधर आओ। देखो देखो तुम्हारे पिताजी को क्या हो गया है। इन्हें वैद्य जी के पास लेकर चलो जल्दी।
ठीक है माँ, अभी चलते हैं।
वो वैद्य जी के पास पहुंचे। वैद्य जी बोले,
राम ही जाने कौन सा रोग है इन्हें। ना तो ये देख पा रहे हैं और ना ही बोल पा रहे हैं। मुझे बहुत सी औषधियां तैयार करनी पड़ेंगी जिसमें बहुत खर्चा आ जाएगा।
वैद्य जी, मेरे पति को कुछ नहीं होना चाहिए।
तो अभी आप बीस हजार रुपये दे जाइए, मुझे औषधि बाहर से मंगवानी पड़ेंगी।
बीस हजार? ये तो मेरे पति की चार महीने की कमाई है। ऐसा नहीं हो सकता कि कुछ कम में काम चल जाए?
नहीं, दवाएं कीमती हैं। अगर तुम्हें पैसा बचाना है तो कहीं और ले जाओ।
अब उसके पास वैद्य को पैसे देने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। विजय ने वैद्य को बीस हजार रुपए लेकर दे दिए। इलाज शुरू हुए पंद्रह दिन बीत गए, लेकिन अभी कोई आराम नहीं था। रात के समय सुनैना ने अपने घर में कुछ अजीब सी आवाजें सुनी। उसने उठकर देखा कि कुछ चोर उसके घर से सामान लेकर खिड़की से भाग रहे थे। वह जोर से चिल्लाई,
चोर चोर! विजय, जल्दी आओ, देखो चोर चोरी करके भाग रहे हैं।
लेकिन जब तक विजय आया तब तक चोर भाग चुके थे। वो अलमारी से सारे रुपए, पैसे और गहने लेकर भाग गए।
गणेश जी, हम लुट गए, बर्बाद हो गए। ये हमारी कैसी परीक्षा ले रहे हो प्रभु।
सुनैना की बेटी राधिका बोली,
सुबह रिपोर्ट लिखवानी पड़ेगी, मगर अभी चिल्लाने से पिताजी की सेहत को नुकसान हो सकता है, इसलिए उनके पास चलो।
राधे श्याम की आंखों से पानी निकल रहा था, लेकिन ना तो वह देख सकता था और ना बोल सकता था। सुबह राधे श्याम के घर में चोरी की खबर पूरे शहर में फैल गई। थोड़ी देर बाद राधिका की ससुराल वाले भी आ धमके और बोले,
सुना है कि आपके घर में बहुत बड़ी चोरी हुई है।
जी, आपने सही सुना है। कमबख्त सब कुछ ले गए, कुछ भी नहीं छोड़ा।
राधिका के ससुर बोले,
अगर ऐसी बात है तो मैं अपने बेटे नितिन का रिश्ता राधिका से तोड़ता हूँ। अरे जब कुछ बचा ही नहीं तो तुम लोग दहेज कैसे दोगे? मैं अपने बेटे की शादी अपनी बराबरी की लड़की से करूंगा जो अच्छा दान दहेज दे सके। ऐसे ही डिग्री नहीं ली मेरे बेटे ने, मैंने भी पैसा लगाया है।
ये क्या हो रहा था? सुनैना को कुछ समझ नहीं आया। अभी कुछ दिन पहले तो सब ठीक था। वह रोती हुई अपने नसीब को कोसने लगी। दो महीने बीत गए।
सुनैना के घर में भूखे मरने की नौबत आ गई। विजय अपनी माँ से कहता है,
माँ, मैं घर छोड़कर जा रहा हूँ। आखिर कब तक पानी पीकर जिंदा रहेंगे? तीन दिन से घर में खाना नहीं बना। कुछ काम मिल गया तो आ जाऊंगा, वरना मेरा इंतजार मत करना।
आज सुनैना खुद को बहुत लाचार और अकेला महसूस कर रही थी। गणेश जी भी आज उसका साथ नहीं दे रहे थे। उसे याद आया कि किस तरह राधे श्याम शुद्ध देसी घी के मोदक बनाकर गणेश जी को चढ़ाया करते थे। सुनैना गणेश जी के सामने जाकर रोने लगी और बोली,
हे गणपति महाराज, मेरे घर में दूध घी के भंडार हुआ करते थे, मगर आज खाने को एक कौर भी नसीब नहीं है। बेटी चार दिन से बिस्तर पर बीमार पड़ी है, बेटा घर छोड़कर चला गया और ये ये तो दिन रात तुम्हारी आराधना करते थे, फिर किस कर्म की सजा दी है तुमने हमें?
गणेश जी तेज रोशनी के साथ प्रकट होते हुए बोले,
तुम्हारे कर्मों की सजा है सुनैना।
मेरे कर्मों की प्रभु? वो कैसे? क्या भूल हुई मुझसे?
मैंने तुम्हारे पति की पूजा पाठ से खुश होकर तुम्हें इतनी धन संपत्ति दी, लेकिन तुमने मेरे ही मनपसंद मोदक में पानी की मिलावट करके घी का नाम दे दिया। इसलिए मैंने नाराज होकर तुमसे सब कुछ वापस ले लिया। इतनी कंजूस स्त्री मेरी भक्त नहीं हो सकती।
हे गणपति बप्पा, आपने मेरी आंखों पर बंधी हुई लालच की पट्टी खोल दी। अब मैं कभी कंजूसी नहीं करूंगी और अपने हाथों से तुम्हें शुद्ध देसी घी के मोदक बनाकर चढ़ाऊंगी। मुझे माफ कर दो प्रभु, अब ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगी।
ठीक है सुनैना, मैं अपने प्रिय भक्त को और ज्यादा कष्ट में नहीं देख सकता और तुम्हारी कंजूसी की सजा उसे बहुत मिल चुकी। अब उसके कमरे में जाकर देखो, वो ठीक हो गया है।
सुनैना ने गणेश जी को शत शत प्रणाम किया और दौड़ी हुई कमरे में गई।
आप ठीक हो गए?
हाँ सुनैना, गणेश जी की कृपा से मैं ठीक हो गया।
अरे विजय बेटा, तुम आ गए?
हाँ माँ, मुझे काम मिल गया है और काम भी राधिका के ससुर जी ने दिलवाया है। आज वो रास्ते में मिले, उन्हें अपनी गलती पर बहुत पछतावा है। अब राधिका की शादी नितिन के साथ ही होगी।
कुछ देर बाद पुलिस आ गई। उन्होंने बताया,
आपके घर से चोरी हुआ सारा सामान मिल गया है और हम आपका सामान लौटाने आए हैं।
सुनैना की आंखों में खुशी के आंसू आ गए।
हे गणेश जी, अब एक दो नहीं बल्कि पूरे सेवा मन से देसी घी के मोदक बनाकर दान करूंगी। हाँ।
हे पुत्र, तुमने कंजूस सुनैना को सही शिक्षा दी और अपने प्रति उसकी श्रद्धा भी बढ़ाई।
हे माता, वो औरत कंजूस है, लेकिन मेरी भक्ति करती है, इसलिए मैं प्रसन्न हूं कि वो मेरी भक्ति में कंजूस नहीं है। जो भी मनुष्य मेरी भक्ति करता है, मैं उसके सारे कष्ट हर लेता हूं।